दोस्तों, स्त्रियों के बारे में अक्सर कहा जाता है कि वह चाहे कितनी भी सत्यवादी क्यों ना हो, उनके अंदर अनगिनत रहस्य दबे रहते हैं। आचार्य चाणक्य ने भी chanakyaniti में स्त्रियों से जुड़ी ऐसी ही 4 बातों को बताया है जिन्हें वह अपने पति तक को भी नहीं बताती। और ये चारों ही चीजें ऐसी हैं जो महिलाओं में पुरुषों की अपेक्षा अधिक पाई जाती है। तो अगर आप भी जानना चाहते हैं इन रहस्यों के बारे में तो बने रहें आज की इस वीडियो के अंत तक। नमस्कार और स्वागत है आप सभी का MT Gyan Ganga YouTube channel पर एक बार फिर से। दोस्तों, आपसे निवेदन है कि गरीब के चैनल को सब्सक्राइब कर देना प्लीज, आपसे हाथ जोड़कर विनती करती हूँ। मित्रों, वास्तव में आचार्य चाणक्य ने अपनी नीति में स्त्रियों की पुरुषों से तुलना करते हुए उनकी भावनाओं के बारे में बताया है जो स्त्रियों में पुरुषों की अपेक्षा अधिक होती है। अब मित्रों, ये तो यथार्थ है कि महिलाओं में प्रेम, त्याग और तप जैसी ऐसी बहुत सी भावनाएं होती हैं जिनकी पुरुषों से यदि तुलना की जाए तो वह कहीं अधिक है। परंतु मित्रों, आचार्य चाणक्य द्वारा गठित जिन भावनाओं की आज हम बात करने जा रहे हैं वो इनसे काफी अलग है। तो चलिए शुरू करते हैं। पहली है शर्म और लज्जा। मित्रों, वैसे भी आपने आम बोलचाल की भाषा में ये सुना ही होगा कि शर्म एक स्त्री का गहना होता है, जिसका प्रमाण है chanakyaniti में वर्णित तथ्य में कि एक स्त्री के अंदर शर्म और लज्जा पुरुषों की तुलना में 4 गुना अधिक होती है। यही कारण है कि चाहे वो कोई भी स्त्री हो, वो कुछ भी कृत्य करने से पहले कई बार जरूर सोचती है कि उसके परिवार वालों पर इस कृत्य का अच्छा असर पड़ेगा या फिर बुरा। दूसरा है भूख। आचार्य चाणक्य कहते हैं कि हर स्त्री की भूख अर्थात आहार पुरुषों की तुलना में 2 गुना होता है। जी हाँ, सुनने में भले ही असंभव लगे, परंतु यह सत्य है। वर्तमान समय की बात करें तो आपको ऐसी स्त्रियां बहुत ही कम देखने को मिलेंगी जो ज्यादा भोजन करती हो, लेकिन इनमें उनका कोई दोष नहीं। आज की जीवन शैली और अव्यवस्थित खानपान ही ऐसा है जिसके चलते स्त्रियां खुद को स्वस्थ रखने के लिए भोजन के रूप में कुछ चीजें ग्रहण करती है। अब चलते हैं तीसरी चीज की तरफ, जो है कामवासना।
आचार्य chanakya कहते हैं कि प्रत्येक स्त्री में कामवासना भी पुरुषों से कहीं अधिक होती है, लेकिन असीम सहन शक्ति और साहस के कारण स्त्रियां अपने अंदर की ये इच्छा कभी उजागर नहीं होने देती, बल्कि धर्म और अपने संस्कारों की अनुयायी रहकर वह अपने परिवार को संभालती है। हमारे धार्मिक शास्त्र ही नहीं, इस तथ्य का समर्थन तो विज्ञान भी करता है, जिसके अनुसार एक पुरुष की अपेक्षा स्त्री के अंदर कामवासना की इच्छा ज्यादा उत्पन्न होती है, परंतु साथ ही उस पर नियंत्रण रखने की शक्ति भी एक स्त्री के अंदर पुरुषों से कहीं ज्यादा होती है। चौथा है साहस। समाज में हमेशा से जब भी साहस और बल का जिक्र होता है तो उसे सीधा पुरुषों या फिर उनके पुरुषार्थ से जोड़कर देखा जाता है, तो वहीं स्त्रियों को कोमल समझकर उन्हें सुरक्षित रखने की बात कही जाती है। मित्रों, यह एक सामाजिक धारणा है। आपको बता दें, chanakyaniti में वर्णित यह चौथी बात सुनकर आपका यह नजरिया बदल सकता है। chanakya जी कहते हैं कि पुरुषों की अपेक्षा स्त्रियां 6 गुना अधिक साहसी होती है। जी हाँ, अगर वो कुछ ठान ले तो पीछे कभी नहीं हटती है और सफलता प्राप्त करके ही लौटती है। यही कारण है कि पुराणों में भी स्त्रियों को शक्ति का स्वरूप माना गया है। तो मित्रों, हम उम्मीद करते हैं कि वीडियो में बताए गए यह तथ्य आपको स्त्रियों को समझने में और उनसे जुड़ी सोच को बदलने में सहायक साबित हुए होंगे। दोस्तों, आपको हमारी आज की वीडियो कैसी लगी नीचे कमेंट करके जरूर बताएं और ऐसे ही और धार्मिक और आध्यात्मिक जानकारी के लिए हमारे YouTube channel MT Gyan Ganga YouTube channel को सब्सक्राइब जरूर करें। फिलहाल आज के लिए बस इतना ही। इजाजत दे, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। धन्यवाद।